Welcome to ये Pankaj98 Education. दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान चुके हैं कि ट्रिपल सी का पेपर होने वाला है और ट्रिपल सी में काफ़ी ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन पूछता है, बैंक से, सोशल मीडिया से, यानी जितने भी टफ क्वेश्चंस हैं आउट ऑफ सिलेबस से, मैं सारे क्वेश्चन को कवर करना चालू कर दिया हूं। तो आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करिए, हमारे बेल आइकन दबाइए ताकि आपको हमारी सारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। यहाँ पर मैं इस वीडियो में पूरा जितने भी बैंक के क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होते हैं ट्रिपल सी में या किसी भी कंपटीशन एग्जाम में, सारे वीडियो को, सारे क्वेश्चन को मैंने यहाँ पे कवर किया है। तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि सबसे पहले आप देख रहे हैं स्क्रीन पे आ चुका है यहाँ पे पहला ही क्वेश्चन, और ये सारे क्वेश्चन ट्रिपल सी के अलावा आप बैंक, एसएससी, यूपी ट्रिपल एससी सारे जगहों पे आपको काम आने वाला है, तो सारे स्टूडेंट इसको देख सकते हैं। करा जमा राशि का वह प्रतिशत जिसे बैंक को अपने पास नगद के रूप में रखना चाहिए के नाम से जाना जाता है, इसका राइट आंसर क्या होगा? तरलता निधि अनुपात, वैधानिक तरलता अनुपात, पूंजीगत उत्पादन अनुपात, नगद निधि अनुपात। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? 30 सेकेंड के अंदर आप लोग तुरंत मुझे कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट करके बताइए। और यार वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक तो बनता है, तो लाइक कर दीजिए, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? डी होने वाला है, नगद निधि अनुपात। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं। यहाँ पे आपका सेकेंड नंबर पे क्वेश्चन आ चुका है। निम्न में से किस बैंक को चुनाव बांड जारी करने के लिए अधिकृत किया गया है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। Bharatiya state bank, HDFC bank, ICICI bank, corporation bank. तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? तुरंत आप लोग जाइए और कमेंट कर दीजिए मुझे। तो इसका राइट आंसर जो है आपका क्या होगा? भारतीय स्टेट बैंक, ए सही होगा। यार आप लोग चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, लाइक लाइक कम से कम कर दिया करो, क्योंकि बहुत ही मेहनत करके आप लोग के लिए मैं टाइम निकाल के वीडियो को बनाता हूँ। अगला क्वेश्चन आपका है, यहाँ पे कह रहा है निम्न में से किसे वैध मुद्रा नहीं माना जाता? निम्नलिखित में से किसे वैध मुद्रा नहीं माना जाता? सोना, मांग जमा, मुद्रा, सिक्का। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आप लोग मुझे तुरंत बताइए। तो इसका राइट आंसर जो होगा क्या होगा आपका? ए। क्या होगा? ए, सोना, ठीक है। अगले क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं यहाँ पे चौथे नंबर पे, और यहाँ पे कह रहा है विजया बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन बार बार पेपर में पूछा गया, कंपटीशन एग्जाम से लेकर हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे ट्रिपल सी का हो चाहे कंपटीशन का हो। विजया बैंक का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? ठीक है, कोलकाता, बेंगलोर, मुंबई, दिल्ली। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग जल्दी से बताइए। विजया बैंक का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है?
तो ऑप्शन नंबर बी बेंगलोर में स्थित है। ठीक है, अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं हम लोग। यहाँ पे कह रहा है, आपके सामने मैं क्वेश्चन <laughs> ला देता हूँ। कह रहा है भारतीय मौद्रिक नीति समिति में कितने सदस्य होते हैं? भारतीय मौद्रिक नीति समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा? छः, पाँच, आठ, नौ। तो जल्दी से आप लोग कमेंट करिए, मुझे आपको टाइम मैं दे देता हूँ। तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? ए। कितने सदस्य होते हैं? छः सदस्य होते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं। यहाँ पे कह रहा है अगर आरबीआई आरबीआई रेपो दर बढ़ता है तो भारतीय अर्थव्यवस्था पर इसका क्या प्रभाव पड़ सकता है? महंगाई घटेगी, महंगाई देखिए यहाँ पे दो बार घटेगी हो गया, एक बार महंगाई घटेगी और बी नंबर पे महंगाई बढ़ेगी रहेगा। ठीक है, प्रतिवर्ती रेपो दर घटेगा, कर्जा सस्ता हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा आप लोग बताइए मुझे। तो इसका भी राइट आंसर क्या होगा? महंगाई घटेगी। क्या होगा? महंगाई घटेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं हम लोग सातवें नंबर पे। करा निम्न में से कौन भारतीय बहुराष्ट्रीय बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है? निम्न में से कौन भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है? सात नंबर पे क्वेश्चन है। महिंद्रा समूह, यूनिलीवर, इन्फोसिस, आदित्य बिरला समूह। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा? बी होगा, यूनिलीवर। ठीक है, अगले क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं। यहाँ पे आठवें नंबर पे आ चुका है क्वेश्चन। कह रहा है भारत सरकार के बैंकर के रूप में कौन कार्य करता है? भारत सरकार के बैंकर के रूप में कौन कार्य करता है? इसका राइट आंसर क्या होगा? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा निधि, भारतीय रिजर्व बैंक, विश्व बैंक, भारतीय स्टेट बैंक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? भारतीय रिजर्व बैंक, यानी बी नंबर आपका सही होगा। क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। कह रहा है बढ़ती यहाँ पे रहेगा, देखिए यहाँ पे गलत हो गया टाइपिंग में, बढ़ती लिखा गया, यहाँ पे क्या रहेगा? बढ़ती रहेगा। क्या रहेगा? बढ़ती का नाम जिंदगी इनमें से किस बैंक की टैग लाइन है? Syndicate bank, Axis bank, corporation bank, Indian bank. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बी होगा। क्या होगा? बी, एक्सिस बैंक का। किसका है? एक्सिस बैंक का। ठीक है, अगले क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं। यहाँ पे दस नंबर पे टाइपिंग देखिए बच्चे करते हैं, थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है।
कह रहा है सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस को भारतीय सांख्यिकी की संस्थापना संस्थान सांख्यिकी सांख्यिकीय संस्थान की स्थापना किसने की थी? ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपका। पीसी महा Mahalanobis, R A R A Fisher, F X M H Hansen. तो इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा आपका? पीसी महालनोबिस। क्या होगा? PC Mahalanobis. Option number A आपका सही होगा। अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं हम लोग। कर अप्रैल 2018 में किसे बैंक बोर्ड ब्यूरो का चेयरमैन नियुक्त किया गया? अभिषेक कुमार, अखिलेश रावत, विजेंद्र शाह, भानु प्रताप शर्मा। राइट आंसर बताइए आप लोग। इसका राइट आंसर क्या होगा? Bhanu Pratap Sharma, option number D सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं। यहाँ पे आपका बारह नंबर पे आ चुका है, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष में हुआ था? भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष में हुआ था? पाँच अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस, एक जनवरी उन्नीस सौ छप्पन, सोलह मार्च उन्नीस सौ पचहत्तर, पाँच जुलाई उन्नीस सौ पचास। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? एक जनवरी उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। अगले क्वेश्चन तरफ चलते हैं हम लोग। कर स्मार्ट मनी शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? बैंक दर, क्रेडिट कार्ड, इंटरनेट बैंकिंग, बैंकों में एफडीआर। ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा आप लोग इसका बताइए। क्रेडिट कार्ड के लिए होता है। किसके लिए होता है? क्रेडिट कार्ड। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं। करा निम्नलिखित में से कौन सा बैंक सार्वजनिक क्षेत्र का नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा बैंक सार्वजनिक क्षेत्र का नहीं है? IDBI bank, HDFC bank, भारतीय महिला bank, state bank of India. तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। इसका राइट आंसर होगा आपका बी, एचडीएफसी बैंक। ठीक है, HDFC bank. Next question तरफ हम लोग चलते हैं। यहाँ पे विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? London, Switzerland, Washington DC, England. विश्व बैंक का मुख्यालय आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वाशिंगटन डीसी में है। कहाँ पे? वाशिंगटन डीसी में। ठीक, सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं। कह रहा है भारत में एक रुपए का नोट कौन जारी करता है? काफी बार ये ट्रिपल सी के एग्जाम में पूछा गया है। भारत में एक रुपए का नोट कौन जारी करता है?
आरबीआई, वित्त मंत्रालय, नाबार्ड, इनमें से कोई नहीं। तो इसको जो कौन जारी करता है आप? वित्त मंत्रालय। ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं। निम्न में कौन सा एक क्रेडिट कार्ड एसोसिएशन नहीं है? Citi bank card, SBI bank card, master card, India card. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है यह। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा आप लोग जल्दी से कमेंट करिए यार। वीडियो को लाइक शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। हमारे चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो भाई सब्सक्राइब तो करना पड़ेगा, ज़बरदस्ती नहीं यार, मजाक है। तो मास्टर कार्ड होगा, क्या होगा? मास्टर कार्ड। ठीक है, सी ऑप्शन सही था। अट्ठारह नंबर पे आते हैं हम लोग। भारत का सबसे पहला भारत का सबसे पहला बैंक कौन सा है? Punjab national bank, Bharatiya state bank, Bharatiya reserve bank, bank of Hindustan. ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है आपसे पेपर में। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर होगा बैंक ऑफ हिंदुस्तान। क्या होगा? बैंक ऑफ हिंदुस्तान। ठीक है, अगले क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं उन्नीस नंबर पे। करा निम्न में से वह कौन सा बैंक है जिसने सबसे पहले एटीएम मशीन लॉन्च की थी? जिसने सबसे पहले एटीएम मशीन लॉन्च की थी, इसको बहुत ही बार पूछा गया है आपसे पेपर में। ठीक है, Imperial bank, state bank, H S B C bank, H D F C bank. तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? सी होगा। क्या? H S B C bank ने किया था। अगले क्वेश्चन चलते हैं यहाँ पे बीस नंबर में। भारतीय मुद्रा दो सौ रुपये के नोट के पिछले हिस्से पर किसका तस्वीर बनी हुई है? किसकी तस्वीर बनी हुई है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार ये पेपर में रिपीट हो रहा है और काफ़ी न्यू क्वेश्चन है। लाल किला, रानी की रानी की वाव, सांची का स्तूप, हम्पी। तो इसका राइट आंसर आप लोग क्या पता होना चाहिए। तो सांची का स्तूप क्या होगा? सांची का स्तूप। अगला क्वेश्चन कर रहा है भारत की जी एस टी को किस संविधान संशोधन के तहत संविधान में जोड़ा गया? एक सौ बाईसवां, एक सौ एकवां, एक सौ इक्कीसवां और एक सौ पाँचवां। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कंपटीशन लेवल का भी है। तो इसका राइट आंसर आप लोग जल्दी से मुझे बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? एक सौ एकवां, बी नंबर। क्या होगा? बी नंबर। ठीक है, अगले क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं। करा एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? वित्त मंत्रालय, रि, रिजर्व बैंक गवर्नर, यहाँ पे देखिए रिजर्व गलत टाइप हुआ है, वित्त सचिव, राष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? वित्त सचिव होगा। क्या होगा? वित्त सचिव। ठीक है, काफी अच्छा क्वेश्चन है और बार बार पेपर में पुटअप होता है। ट्रिपल सी का एग्जाम हो चाहे किसी आप कंपटीशन का एग्जाम दीजिए, सब में यह क्वेश्चन आता है, इसलिए मैंने कहा कि थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं। यहाँ पे तेईस नंबर पे आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सी सेवाएं भारतीय रिजर्व बैंक देता है? निम्नलिखित में से कौन सी सेवाएं भारतीय रिजर्व बैंक देता है? आर्थिक डाटा संकलन, करेंसी नोट जारी करना, मांग ड्राफ्ट विक्रय, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा करेंसी नोट जारी करना। क्या होगा? करेंसी नोट जारी करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैंक की नई शाखा खोलने के लिए लाइसेंस किस किसके द्वारा जारी किया जाता है? यहाँ पे किसके द्वारा रहेगा? टाइपिंग के लिए हमेशा मैं माफ़ी चाहूँगा क्योंकि बच्चे टाइप करते हैं और मैं ऑफलाइन क्लासेज भी चलाता हूँ यार, तो थोड़ा सा मुझे टाइम नहीं मिलता पाता है। मैं क्या करता हूँ, हाथ से बच्चों को कॉपी पे लिख के क्वेश्चन दे देता हूँ ताकि वो टाइप करके पीडीएफ बना दे, फिर मैं वीडियो बना दूंगा। तो थोड़ा सा आप लोग इसको भाई मैनेज करिएगा, बिजी होने की वजह से ऐसा हो रहा है, नहीं तो मैं मिलाता तो मैं सही कर लेता। ठीक है, तो बैंक की नई शाखा खोलने के लिए लाइसेंस किसके द्वारा जारी किया जाता है? वित्त मंत्रालय द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा, रिजर्व बैंक द्वारा, राज्य सरकार द्वारा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग बताइए। तो इसका राइट आंसर जो होगा आपका रिजर्व बैंक द्वारा होगा। किस द्वारा होगा? रिजर्व बैंक द्वारा, option number C. Next question है, निम्नलिखित में से किस वर्ष भारतीय महिला बैंक की स्थापना हुई थी? अच्छा क्वेश्चन है आपका यह। 1950, 1975, 2001 और 2013। इसका राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए आप लोग। 2013 डी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन करा है, विदेश में शाखा खोलने वाला पहला बैंक कौन सा है? यानी विदेश में सबसे पहले अपनी शाखा खोलने वाला पहला बैंक कौन सा है? ठीक है, UCO bank, bank of India, Punjab national bank, Andhra bank. तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कंपटीशन लेवल का भी है। तो बैंक ऑफ इंडिया ने खोला था सबसे पहले अपना शाखा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ चलते हैं हम लोग। अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? Washington, New York, Geneva, London. London में बताइए कहाँ पे स्थित है। काफी अच्छा क्वेश्चन ये भी है।
तो इसका जो राइट आंसर होगा आपका क्या होगा? वाशिंगटन में स्थित है, ये ऑप्शन सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ हम लोग चलते हैं। कह रहा लंदन में अपनी शाखा खोलने वाला प्रथम भारतीय बैंक कौन सा है? लंदन में अपनी शाखा खोलने वाला प्रथम भारतीय बैंक कौन सा है? Bank of India, state bank of state bank of India यहाँ पे रहेगा, Punjab national bank, ICICI bank. यहाँ पे देखिए बम बमक लिखा गया है जो कि आपकी टाइपिंग मिस्टेक है, बैंक रहेगा। इसका राइट आंसर बताइए आप लोग। अभी इसके ऊपर था, घुमा फिरा कोई क्वेश्चन है, तो बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, क्योंकि सबसे पहले विदेश में इसी ने अपनी शाखा खोला तो भाई वो भी लंदन में आएगा। <laughs> अच्छा क्वेश्चन था दोनों। भारतीय करेंसी के नोटों पर पिछले भाग पर किस कितनी भाषाएं मुद्रित होती हैं? बारह, तेरह, सत्रह, पंद्रह। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है यह। तो कितनी भाषाएं मुद्रित होती हैं? पंद्रह भाषाएं। कितनी भाषाएं? पंद्रह भाषाएं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कह रहा है भारत में सिक्कों की ढलाई का काम कौन करता है? वित्त मंत्रालय, भारतीय रिजर्व बैंक, प्रधानमंत्री कार्यालय, नाबार्ड। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा? वित्त मंत्रालय करता है। कौन करता है? वित्त मंत्रालय। तो यह कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो मैंने आपके लिए कलेक्ट किया था। इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करिए और वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। टेलीग्राम हमारा इसी नाम से Apankaj98 Education, आप टेलीग्राम में अपने सर्च करेंगे तो वहाँ पे ज्वाइन नाउ का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। ए ए माइनस पंकज, यानी जैसे चैनल पे लिखा है हूबहू आप ऐसे लिख देंगे तो आपको मुझे मेरी टेलीग्राम जो चैनल है वो मिल जाएगा Pankaj98 Education के नाम से। उस पर जब आप एंट्री करेंगे तो वहाँ पे आपको पीडीएफ सारे मिल जाएंगे, जितने भी मैंने यहाँ पे वीडियो बनाता हूँ इसका पीडीएफ भी आप डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल सकते हैं या क्वेश्चंस को याद कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि मेरे द्वारा दी गई वीडियो आपको अच्छी लगती होगी और मैं टेलीग्राम का लिंक भी आपको कोशिश करूँगा डिस्क्रिप्शन में दे दूँ। तो उम्मीद है कि सारा क्वेश्चंस आपको अच्छा लगा और वीडियो अच्छा लगा। तो यार आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। पहली बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए। जो भी क्वेरी रहती है आप अपना मुझे क्वेश्चन करके बताइए। फिर हम लोग मिलते हैं नए वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।